तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 15 अगस्त को रिलीज़ होने वाली साउथ की दो बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें राम पोतिनेनी की फिल्म double ismart Shankar, रवि तेजा की फिल्म mr bachchan शामिल है। और जानेंगे इन दोनों फिल्मों की पहले दिन की टोटल इंडियन और world box office collection के बारे में, और अपने दूसरे दिन यानी आज कौन सी फिल्म मारेगी बॉक्स ऑफिस पर बाजी, कौन बनेगा आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म बनेगी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों, यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर ले, ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे सबसे पहले। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं राम की फिल्म double ismart Shankar के बारे में। आपको बता दो, यह फिल्म 2019 में आई ismart Shankar का सीक्वल है, जिसे 20 करोड़ के बजट से बनाया गया और दुनिया भर से लगभग 80 करोड़ की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इस फिल्म को पुरी जगन्नाथ ने डायरेक्ट किया, जिसका बजट 90 करोड़ के आसपास है। आपको बता दूं, पुरी जगन्नाथ की पिछली फिल्म लागर आई थी, जो बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह फ्लॉप रही। अगर बात करें इस फिल्म की स्क्रीन काउंट के बारे में, तो इस फिल्म को इंडिया में 1300 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया, तो ओवरसीज़ में लगभग 400 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया। यानी इस फिल्म को पूरी दुनिया भर में 2300 स्क्रीन के साथ रिलीज़ किया गया। अगर बात करें इस फिल्म के पहले दिन की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया से लगभग 7 करोड़ 50 लाख का कलेक्शन किया और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 18 करोड़ 40 लाख का कारोबार किया। अगर बात किया जाए फिल्म के दूसरे दिन की कलेक्शन की, तो यह फिल्म अपने दूसरे दिन यानी आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 5 से 6 करोड़ कमाती नजर आ रही है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं रवि तेजा की फिल्म mr bachchan के बारे में। तो आपको बता दूं, mr bachchan 2018 में आई अजय देवगन की फिल्म रेड फिल्म का रीमेक है और mr bachchan को हरीश शंकर ने डायरेक्ट किया, जिसने अल्लू अर्जुन की फिल्म डीजे को डायरेक्ट किया था। बात करें इस फिल्म के बजट और स्क्रीन काउंट की, तो इस फिल्म का बजट लगभग 30 करोड़ के आसपास है। इसे इंडिया में 900 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया, तो ओवरसीज़ में 600 स्क्रीन पर, यानी इस फिल्म को पूरी दुनिया में 1500 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया। अगर बात करें फिल्म की पहले दिन की कलेक्शन की, तो mr bachchan ने अपने पहले दिन इंडिया से लगभग 5 करोड़ 30 लाख का कलेक्शन किया और दुनिया भर से लगभग 10 करोड़ 70 लाख का कारोबार किया। और अपने दूसरे दिन यानी आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 4 से 5 करोड़ कमाती नजर आ रही है। दोस्तों, आज के कलेक्शन के मामले में राम पोतिनेनी की फिल्म double ismart Shankar ने मारी बॉक्स ऑफिस पर बाजी और राम पोतिनेनी बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार।